हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल सिंग बीबॉय फ्रेंड्स आज को टॉपिक है चक्रासन कैसे करें जी हां दोस्तों यह चक्रासन का डेमो जिसे कहते हम डी नॉर्मल भासामी फ्रेंड्स आप लोगों ने या तो अपने बच्पन में जरुष्ट ट्व बनना चाहिए और बैसिकली स्टेंड और बैक जम्प के बारे में उसे भी सोचते कि हम भी हमें भी हम भी करें सो फ्रेंड्स आज हम स्टार्ट करेंगे डी कैसे बने तो स्टार्ट करेंगे नॉर्मल जंप से दोस्तों मैं बेसिक एक्सराइज इसलिए करवाता हूं ताकि बाड़ी हीट हो जाए और जब भी हम कोई नियो स्टेंड या कुछ भी कोई मूव क्राइज करें तो कोई इंजरी ना हो सो फ्रेंड्स इसके बाद हम करेंगे टग जंप और टग जंप करने के बाद जो हम बेसिक एक्सराइज है उसे फुल्फिल करेंगे बिकास वाम अप करने से बाड़ी हीट हो जाती है और वेस्ट लोटेशन वेस्ट लोटेशन जो है कि डी के लिए बहुत ही वारी इंपॉर्टेंट है वेस्ट लोटेशन करने के बाद हम करेंगे साइड स्ट्रेच और साइड स्ट्रेच करने के बाद अल्टरनेट टो टच करेंगे अल्टर हमें बहुत होने लगता है इसलिए हम काफी टाइम तक कर नहीं पाते हैं और जब फर्स टाइम क्या होता है जब हम फर्स टाइम डी बनते हैं फ्रेंड यह मेरा करेंगे फ्रेंड जब हम स्टाइ़िंग बने तो हमें लेट के बनना है अपने घर में बड़ पर चांड कने तो हम किरज़ा आगे तो हमें आगे की और पैर को करती ना और इसे ही हम डी बन जाएंगे और यह हमारा कम्पलीट जर्दयृ बेंद आज़े हैं चाहिए चाकराश आजाएगा तो फ्रेंड्स हम उसे बैक जंप भी सीख सकते हैं विकॉज यह बैक जंप का बेसिक होता है दोस्तों यह है देखी बैक जंप फर्स टाइम मैं भी डी बना सिखा था फिर बैक जंप मुझे भी आई थी फ्रेंड्स